Good morning dear student, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Bansal Academy के ऊपर। आज की क्लास में हम इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट, जो आज के आपके current affairs रहने वाले हैं, आपके जितने भी आने वाले एग्ज़ाम हैं, चाहे वो बैंकिंग एग्ज़ाम है, चाहे वो आपका स्टेट का कोई पेपर है या एसएससी का एग्ज़ाम है, हर एग्ज़ाम के लिए आपके current affairs बहुत इंपॉर्टेंट हैं। स्टूडेंट, शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जो आपका पी ट्रिपल एस बी का फॉर्म है वो निकला हुआ है। जो बच्चे पंजाब से बिलोंग करते हैं, जिनकी टेंथ पंजाबी में है, वो ज़रूर इस एग्ज़ाम को अप्लाई करें। इसके अलावा स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि जिन बच्चों ने आई बी पी एस का फॉर्म फिल कर रखा है, एस बी आई का फॉर्म फिल कर रखा है, उनके लिए भी ये current affairs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे साथ बने रहें, हम आपको हर तरीके से ऑनलाइन ऑफलाइन हर तरीके से आपको सपोर्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, आप ज़्यादा जानकारी लेने के लिए दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं फिर आज के current affairs. जो सबसे पहली न्यूज़ है स्टूडेंट्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपके हर एग्ज़ाम के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर नेक्स्ट जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं, नेवी स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, इनके जो चीफ ऑफ स्टाफ होते हैं उनको कौन नियुक्त करता है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, ज़रूर कमेंट करके आंसर देना। तो यहाँ पर students vice admiral R Hari Kumar, vice admiral R Hari Kumar को अपॉइंट किया गया है as a next chief of navy staff, very very important. तो यहाँ पर स्टूडेंट्स जो नेवल चीफ होते हैं, जो हमारी इंडियन नेवी है उसके हेड होते हैं, vice admiral R Hari Kumar will take the charge as a next chief of the Indian Navy after he incumbent. So Admiral Karambir Singh जो हैं वो रिटायर हो रहे हैं थर्टी NOVEMBER को, और उससे पहले जो है नई अपॉइंटमेंट करनी होती है। नेक्स्ट जो चार्ज है एक दिसंबर से यहाँ पर vice admiral R Hari Kumar ji के द्वारा ले लिया जाएगा। तो आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ठीक है, आपके जितने भी आने वाले एग्ज़ाम हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है जी। Ministry of defence announce NOVEMBER nine twenty twenty one, vice admiral Hari Kumar will take charge as a next chief of Indian Navy. Very important news students, I hope आपको पता चल गया होगा। तो आपके लिए क्वेश्चन मैंने बता दिया है, आप ज़रूर इसका आंसर दें कि नेक्स्ट। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पे आ जाते हैं। यहाँ पे यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क 2021, यहाँ पर यूनेस्को के द्वारा जो है श्रीनगर को, students very important point, UNESCO के द्वारा Srinagar joins the list of city of craft and folk art, very very important, craft and folk art, यहाँ पर श्रीनगर को ये टाइटल दिया है यूनेस्को ने। और श्रीनगर ने जो है, आप स्टूडेंट्स आपको ये पता होना चाहिए, एक बहुत बढ़िया पर्यटक स्थल।
आप कह सकते हैं एक बहुत अच्छी टूरिस्ट प्लेस, जहाँ पर कि गवर्नमेंट भी वहाँ के हेरिटेज, वहाँ के क्राफ्ट एंड फोक आर्ट को प्रमोट करती है। So the inclusion of the Srinagar in a creative city network for the art and craft of UNESCO has paved the way for the represent its handicraft on the global stage through the international body. तो स्टूडेंट्स आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है जी, ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको आंसर इसके डिस्कस करूँगा। चलिए, जब हम अपने एमसीक्यू डिस्कस करते हैं तो उसमें मैं आपको इसके आंसर बताऊंगा, ठीक है जी। लेकिन ये बहुत बेसिक पॉइंट है, हमने बहुत बार पढ़ा है यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है और यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है, ये बेसिक आपको इतना पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो श्रीनगर का जो हैंडीक्राफ्ट है, जो वहाँ के लोगों का आर्ट एंड क्राफ्ट वर्क है, जो लोग अब आप कह सकते हो कि हाथ से सिलाई कढ़ाई करके जो चीज़ें बनाते हैं और वहाँ पर लोकल मार्केट में बेचते हैं, तो उसको यूनेस्को जो है इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट करने की बात कर रहा है, जहाँ पर कि हमारी गवर्नमेंट का भी बहुत बड़ा रोल है। हमारे देश की गवर्नमेंट भी जम्मू एंड कश्मीर को बहुत बड़े लेवल पे इंटरनेशनल लेवल पे प्रमोट करती है। अभी रिसेंटली हमने ये भी पढ़ा था स्टूडेंट्स की जम्मू कश्मीर से नई फ़्लाइट्स भी शुरू हो चुकी हैं फ़ॉरेन के लिए, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाती है क्योंकि यूनेस्को का यहाँ पर नाम आ गया है, यूनेस्को के द्वारा प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, इतना आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है astronaut Wang Yaping become first Chinese woman to walk in space. Very very important. Astronaut Wang Yaping become first Chinese woman to walk in space. हाँ जी स्टूडेंट, इससे पहले कोई भी चाइनीज़ वुमेन जो है स्पेस में, स्पेस में गए तो बहुत बार होंगे, लेकिन स्पेस में वॉक करने की बात यहाँ पर आ गई है। तो यहाँ पर आपसे एग्ज़ाम में क्वेश्चन एग्जामिनर घुमा के ये पूछ सकता है। सो यहाँ पर स्टूडेंट्स हमने अपने, अ, कुछ दिन पहले ही करंट अफेयर में पढ़ा था कि चाइना जो है एक बहुत बड़ा ऑपरेशन सेंजोंग 13 मिशन लॉन्च कर रहा है स्पेस के लिए, ठीक है जी। और चाइना स्पेस में अपनी बहुत बड़ी जगह बनाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर वांग यापिंग जो है चाइनीज़ वुमेन, वो इस शेनजोंग 13 मिशन का पार्ट होंगे, पार्ट रहेंगे। तो इस करके ये पहली महिला बन गई है, चाइनीज़ महिला, जो कि स्पेस में वॉक करेंगी। सो, आपको यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि इनकी एज कितनी है, ठीक है। 41 ईयर ओल्ड ये चाइनीज़ साइंटिस्ट एस्ट्रोनॉट हैं, ठीक है, जिनके द्वारा कि स्पेस में पहली बार चाइना का परचम लहराया जाएगा, ठीक है। तो आपको बस इतना ही इनका नाम पता होना चाहिए, ज़्यादा और कुछ नहीं। और जो हमने लास्ट अपनी क्लास में मिशन के बारे में पढ़ा था, चाइना जो स्पेस मिशन भेज रहा है, उसके ऊपर भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। नेक्स्ट है यहाँ पर students, Covaxin to be added to UK approve list for vaccines from November 22, मतलब कि 22 नवंबर से यहाँ पर कोवैक्सीन जो है यूके ने अपनी अप्रूव लिस्ट में कोवैक्सीन को जगह दे दी है। Very very important students, Covaxin जो है ये भारत बायोटेक कंपनी जो है कोवैक्सीन बना रही है। स्टूडेंट्स कमेंट करके बताना कि कोविशील्ड कौन सी कंपनी बना रही है, जो कोविशील्ड जो वैक्सीन है इसकी निर्माता, इसको बनाने वाली कौन सी कंपनी है, ठीक है जी। चलिए, वैसे हम पढ़ चुके हैं अपनी क्लास में पहले, लेकिन अगर आपको पता है तो स्टूडेंट्स ज़रूर कमेंट करके बताना। तो यहाँ पर है students, UK gave its go ahead to India indigenous, indigenous means कि जो हमारे देश में चीज़ बनाई गई है, India's indigenous COVID nineteen vaccine following the World Health Organization emergency use listed for Covaxin. तो यहाँ पर हमने अपने प्रीवियस करंट अफेयर की क्लासेस में पढ़ा था कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भी इमरजेंसी यूज़ के लिए मान्यता प्राप्त कर दिया है, रिकॉग्नाइजेशन कर दिया है इस दवाई को, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए। So the United Kingdom has added India's Covaxin to its approved Covid vaccine list. तो कोविड वैक्सीन लिस्ट में यूके ने भी हमारी देश की जो बनाई गई ये वैक्सीन है इसको जगह दे दी है। So the move will enable passengers full fully vaccinated with the Covaxin to travel to the United Kingdom November 22, 22 नवंबर से जो है मतलब कि यूके ने कह दिया कि जिन लोगों को ये वैक्सीन लगी हुई है उनको क्वारंटाइन करने की ज़रूरत भी नहीं है, उन्हें क्वारंटाइन होने की भी ज़रूरत नहीं है, और कंप्लीट तरीके से इस दवाई को जो है रिकॉग्नाइजेशन मिल चुका है। चलिए स्टूडेंट्स आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़। अगली जो न्यूज़ निकल के आई है वो है Delhi government launch Shramik Mitra scheme. What is the meaning of Shramik Mitra scheme? तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स। कमेंट करके बताएं कि दिल्ली का सीएम कौन है, ठीक है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आप सबको पता होना चाहिए ये तो। So the Delhi government on November 9, 2021 launched the Shramik Mitra scheme to ensure all the construction worker in Delhi are informed and able to avail the benefit of government schemes. तो मीन्स स्टूडेंट्स यहाँ पर दिल्ली सरकार के द्वारा श्रमिक मित्रा स्कीम जो है, अब देखिए बहुत बेसिक क्वेश्चन है, श्रम का मतलब क्या होता है, जो लोग मेहनत कर रहे हैं। श्रमिक मित्रा स्कीम किसके लिए होगी, मतलब जो कंस्ट्रक्शन साइट के जो वर्कर होते हैं उनके लिए ये दिल्ली गवर्नमेंट काम कर रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर श्रमिक मित्रा स्कीम जो है ये लॉन्च की गई है दिल्ली के deputy chief minister, deputy CM जो है मनीष सिसोदिया के द्वारा, ठीक है। डिप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया और सीएम आप सबको पता है अरविंद केजरीवाल जी, ठीक है जी। सो उनके द्वारा यहाँ पर स्कीम लॉन्च की गई है।
तो यहाँ पर दिल्ली में जो आम, आप कह सकते हैं जो लेबर क्लास लोग हैं उनको बहुत इस चीज़ का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है जी। चलिए आगे नेक्स्ट स्टूडेंट्स आगे देखते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है नासा की। कमेंट करके बताएं स्टूडेंट्स नासा की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। चलिए, so US space agency announce new mission to study storm impact on climate change. हाँ जी, यहाँ पर स्टूडेंट्स आज की डेट में जो सबसे बड़ी जो एक चिंता का विषय बन चुका है पूरे दुनिया भर, देश भर, दुनिया के लिए, वो है क्लाइमेट चेंज। सो यहाँ पर जो नया मिशन जो नासा के द्वारा निकाला गया है, that will be called investigation of convection updraft and is expected to be launch in twenty seven, twenty seven. दो हज़ार सत्ताईस को नासा ने ये अपना जो वेंचर है, ये वेंचर प्रोग्राम अर्थ को लेके ये लॉन्च करना है, उसकी तैयारी अभी से ही नासा ने कर दी है। तो ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स, नासा की फुल फॉर्म क्या आपको पता होनी चाहिए। National Aeronautics and Space Administration has selected a new earth science mission which will study the behavior of tropical storm and thunderstorm. मतलब कि यहाँ पर जितने भी प्रकार के जो ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स हैं और जो थंडरस्टॉर्म्स हैं, इतने, अ, हम देखते हैं जो हमारे, अ, अ, इफ़ेक्ट करते हैं हमारे क्लाइमेट को, हमारे वेदर को, ठीक है, जो जितने भी ऐसे इस प्रकार के जो स्टॉर्म्स आते हैं, इसकी स्टडी के लिए, इसकी रिसर्च के लिए जो है नासा काम कर रहा है, ठीक है जी। सो इससे बहुत हेल्प मिलेगी कि आने वाले टाइम में जो क्लाइमेट चेंज हम देखते हैं कि एकदम से कहीं पर कोस्टल रीजन पे इतने बड़े-बड़े तूफान आ जाते हैं, उनको रोका जा सके, उनको कंट्रोल किया जा सके। रोक तो खैर नहीं सकते, लेकिन किसी भी हद तक जो है, अ, हमें बहुत जल्दी जो है इन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल मिल सके। तो इन चीज़ों को लेके नासा जो है काम कर रहा है। So United stay-, States space agency जो है उसके द्वारा ये किया गया है। So it will be called the investigation of the convection updraft. Clear. So ये कब लॉन्च होगा? 2027 को, लेकिन उसकी तैयारियां अभी से शुरू हो चुकी हैं। तो I hope स्टूडेंट्स आपको आज के करंट अफेयर समझ में आ गए होंगे। आपसे क्वेश्चन एग्जाम में स्कीम्स तो देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, एग्जाम में स्कीम्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। श्रमिक मित्रा स्कीम किसने लॉन्च की है रिसेंटली, ये क्वेश्चन आप पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। नासा की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, कौन सा नासा ने अपना नया मिशन स्टार्ट किया, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और किस कंट्री ने हमारी कंट्री की जो कोवैक्सीन है इसको अप्रूवल दे दिया है, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। और जैसे कि चाइना ने अपना जो मिशन भेजा, अ, मिशन सेंजोंग 13 मिशन, इसके ऊपर हमने लास्ट अपने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किया था। और फर्स्ट वुमेन कौन बन गई है चाइनीज़, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। तो एग्जामिनर आपसे करंट अफेयर के क्वेश्चन कई प्रकार से पूछ सकता है। तो यहाँ पर जैसे कि यूनेस्को के द्वारा श्रीनगर को एक city of craft and folk art का दर्जा दे दिया है इस चेकलिस्ट में डाल दिया है। और नए नेवल चीफ कौन होंगे, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ये आपका करंट अफेयर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आप मान लीजिए कि ये 5 स्टार रेटिंग क्वेश्चन है, ये एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। अब स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स तक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसकी पीडीएफ आप जो है Bansal Academy की ऐप से जाके आप ऐप डाउनलोड करें, ऐप से आप लॉगिन करके डाउनलोड करके आप पीडीएफ पढ़ सकते हैं इजीली। आपके जितने भी आने वाले एग्ज़ाम हैं सबके लिए पीडीएफ बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है जी। तो ओके स्टूडेंट्स, तो now we wind up our session. Thank you.